इस वीडियो में आपको ये पूरा कंप्लीट डिटेल पता चल जाएगा कि क्या आपने एप्लीकेशन फॉर्म फिल किया है, वो कम्प्लीटली फिल हुआ है या नहीं, खासकर Jamia Millia Islamia को लेकर। सबसे पहले आपको क्या करना है, जामिया की ही ऑफिशियल वेबसाइट पर जाना है, that is JMICOE। Google पे जाकर सर्च कर लेंगे। सर्च करने के बाद इस तरीके का इंटरफेस दिखेगा और अब इसके बाद जो है ये Jamia Millia Islamia का जो सेक्शन शो कर रहा है, आपको सिंपल इस पर क्लिक कर देना है। जैसे जब इस पर क्लिक करेंगे, कुछ बच्चे को इवन पेमेंट के लेकर भी प्रॉब्लम आ रहा है, लेकिन हकीकत में ऐसा प्रॉब्लम नहीं, असल वो अवेयरनेस को लेकर है कि अगर आप अवेयर हो जाते हैं वहाँ पर उस उस पॉइंट पे, देन आपको पेमेंट में कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। हाँ, पेमेंट में प्रॉब्लम ये ज़रूर होगा कि कोई बंदा ऐसा है पेमेंट कर दिया, पेमेंट डिडक्ट भी हो गया, बट आपके जो स्टेटस पे उस पर ये दिखा रहा है कि आपका पेड नहीं हुआ, अनपेड बता रहा है। या फिर हो सकता है आपने पेड बता भी रहा हो, लेकिन आपको हो सकता है ईमेल आया उस पर आपको ये शो कर रहा हो कि इनकम्प्लीट। तो ऐसे दो केसेस में आपके लिए सोल्यूशन क्या है वो भी हम बताएंगे। सबसे पहले आपको क्या करना है, जामिया की ऑफिशियल साइट पे जिसके लिंक के थ्रू आपने फॉर्म फिल करा था उस लिंक पे आपको जाना है। जैसे ही जब इस पर सर्च करेंगे, यहाँ पे आपको साफ दिखेगा, ये इस तरीके का इंटरफेस दिखेगा, ये दिख रहा है आपको यहाँ पे। अब इसके बाद हल्का सा स्क्रॉल करते हुए जब नीचे आएंगे तो यहाँ पे आपको न्यू रजिस्ट्रेशन का अभी भी सेक्शन शो कर रहा है। इसका मतलब कि जो बच्चे अभी भी नहीं फील किए वो फील कर सकते हैं अभी भी। तो आपको न्यू रजिस्ट्रेशन पे सिंपल क्लिक कर देना है। आप जैसे जब इस पर क्लिक करेंगे तो देखिए इस तरीके का यहाँ पे वो इंटरफेस सेक्शन दिखेगा। यहाँ पे आपको कंप्लीट डिटेल डाल देना है और जब डिटेल डालेंगे, जैसे ही साइन अप वाले बटन पे क्लिक करेंगे तो आपको एक इंटरफेस आएगा, मतलब उसमें सारे डिटेल आपको शो करेगा। और उसके बाद जैसे ही उस पर डन करेंगे तो उसके बाद आपके पास एक ईमेल जाएगा। वो जो ईमेल जाएगा वो एडमिन के नाम से होगा और उसी उसमें मेंशन क्या रहेगा वो थोड़ा बता दें। उसमें एडमिन का नाम तो सबसे पहले मेंशन रहेगा और उसमें आपका ईमेल आईडी जो आपने ईमेल डाला है, यानी जो यहाँ पे साइनिंग के बटन में, यानी इस फॉर्म में जो आपने इस जो फॉर्म में आपको दिखा रहा हूँ, इस फॉर्म में जो आपने ईमेल डाला है वो आपका ईमेल दिखेगा। किस कोर्स या ईमेल के बाद अगर हम बात करें तो आपको वो पासवर्ड भी वहाँ पे दिख जाएगा। तो ये एडमिन के नाम से आपका ईमेल आएगा। अब इसके बाद आपको क्या करना है, सिंपल अपने साइन इन वाले बटन पे जाना है। याद रहे वो जो ईमेल आएगा उस पर आपको क्लिक है टू वेरीफाई पे भी क्लिक करना है, क्यों? क्योंकि इससे आपका ईमेल एक्टिवेट हो जाएगा। अब इसके बाद क्या करना है, सिंपल साइन इन वाले बटन पर क्लिक कर देना है। जैसे ही जब साइन इन वाले बटन पर क्लिक कर देंगे, यहाँ पे आपको अपना ईमेल आईडी और पासवर्ड डालकर यहाँ पे सिंपल सबमिट कर देना है। साइन इन करने के बाद सिंपल आपको क्या करना है, सबमिट, और जैसे ही जब क्लिक करेंगे तो इस तरीके का आपको इंटरफेस दिख जाएगा। यहाँ पे अभी भी कुछ बच्चे इस बात को लेकर प्रॉब्लम है कि क्या है, देखिए अभी भी हमारा मेकअप पेमेंट का ऑप्शन शो कर रहा है, तो ये शो करेगा। इसका ये बिल्कुल भी मतलब नहीं होता कि आपने पेमेंट नहीं किया, आपने पेमेंट कर दी है। अब आपको कैसे पता चलेगा आपने पेमेंट किया, आप सिंपल होम वाले जो सेक्शन शो करे या तो इस पर, वरना हल्का सा स्क्रॉल करते हुए नीचे आइए। आपको मैं थोड़ा दिखा रहा हूँ यहाँ पे, इसको मैं थोड़ा डेस्कटॉप मोड में दिखाता हूँ। इस तरीके से आपको दिखेगा। यहाँ पे देखिए तो आप ये इस तरीके से आपको माई एप्लीकेशन प्रीव्यू फॉर्म और मेकअप पेमेंट, आपको माई application form वाले सेक्शन पर क्लिक करना है। जैसे ही जब इस पर क्लिक करेंगे, यहाँ पे आपको दो तीन चीज़ें दिखेगा। एक तो सबसे पहले ये आपका एप्लीकेशन आईडी, आपका पेपर का कोड जिस पेपर में आपने अप्लाई किया है, पेपर का नाम शो करेगा। जैसे मान लें कि किसी ने डिप्लोमा डाला तो यहाँ पे डिप्लोमा इन इंजीनियरिंग, रेगुलर और सेल्फ फाइनेंस का सेक्शन शो करेगा। उसके बाद ये स्टेटस जो कि बेहद इंपॉर्टेंट है, जिस भी स्टूडेंट्स का कंफर्म एंड पेड शो कर रहा है इसका मतलब है उसका एप्लीकेशन फॉर्म फिल हो गया, उसमें ज़रा सा भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन लेकिन अगर किसी स्टूडेंट्स को ऐसा लगे कि भाई हमने पेड भी कर दिया और यहाँ पे अभी हमारा अनपेड दिखा रहा है, मतलब लिखा हुआ है कंफर्म एंड नॉट पेड, मतलब ऐसा होता है कि मान लो कि स्टूडेंट्स एप्लीकेशन फॉर्म फिल कर दिया पेमेंट नहीं किया, तो ऐसे केस में आपका कंफर्म तो शो करेगा लेकिन बट नॉट पेड यहाँ पे शो करेगा। तो ऐसे में उसका सोल्यूशन ये है कि उसमें सबसे पहला एक तो अगर वो पेमेंट कर दिए तो, अगर नहीं किए तो उन्हें पेमेंट तो करना ही पड़ेगा, लेकिन अगर वो पेमेंट कर दिए तो फिर उस केसेस में जामिया से हेल्पलाइन नंबर से कांटेक्ट कर ले और कांटेक्ट करने के बाद अपना आईडी और पासवर्ड उन्हें देंगे, वो रिफ्रेश करके वो सही कर देंगे। पहला इलाज। दूसरा इलाज क्या है कि अगर आप नहीं किए हैं तो अगर फिर उस केस में अगर जामिया कहे कि फिर से पेमेंट हो सकता है, उस केस में आपको फिर से पेमेंट करना पड़ जाए। तो एक तो वो हो गया। दूसरा ये कि आप थोड़ा देर बाद क्योंकि वेट करेंगे, ये खास कर इस इन्होंने कहा है कि भाई ट्वेंटी फोर आवर के अंदर अंदर है जो हम सर्वर को अपडेट कर देते हैं, यानी जो आपने फॉर्म जो फिल करा है उसको हम अपडेट कर देते हैं, तो उसके समय आपको ट्वेंटी फोर आवर वेट भी कर लेना है। तो ये एक इलाज, एक तो ये हुआ। अब हो सकता है ऐसा हो कि भाई आपका कन्फर्म एंड पेड दोनों शो कर रहा हो, लेकिन ऐसे केस में हो सकता है कि आपका ईमेल जो है, अब मैं आपको थोड़ा ईमेल दिखाता हूँ तो आपको ज़्यादा समझ में आ जाएगा जो आपका ईमेल आता है। एक तो सबसे पहले जो आपके पास ईमेल आएगा, यानी जैसे आप फॉर्म फिल करेंगे उस वक्त आपका एडमिन के नाम से ईमेल आएगा, जो कि हम आपको ये दिखा रहे हैं एडमिन के नाम से। यहाँ पे इस तरीके से आपका डिटेल आएगा और हल्का सा स्क्रॉल करते हुए नीचे भी आपको दिखाते हैं। हल्का सा स्क्रॉल करते हुए जब नीचे आएंगे तो इस तरीके से आपको दिखेगा, जैसे आपका नाम दिख जाएगा, यहाँ पे आपका ईमेल आईडी, यहाँ पे आपको अपना पासवर्ड दिख जाएगा और इसी पासवर्ड से आपका आईडी खुलेगा भी। यहाँ पे जैसे ही जब फॉर्म फिल करेंगे तो यहाँ पे ये जो दिख रहा है आपको, इस पर क्लिक है टू वेरीफाई पे क्लिक कर देंगे तो देन आपका जो है फॉर्म वेरीफाई हो जाएगा। ये आपका हुआ स्टार्टिंग का प्रोसेस, मतलब प्रोसेस वन हुआ। और इसके बाद आपको सिंपल फॉर्म फिल कर लेना। लेकिन जब पेमेंट करेंगे ना तो पेमेंट आपको चूज़ करना होता है, जैसे आपको पहले जीरो जीरो शो कर रहा होता है, लेकिन हल्का एबव में आपको ऑनलाइन सेलेक्ट करना होता है। जैसे ही आप ऑनलाइन सेलेक्ट कर लेंगे ना, देन आपका पेमेंट शो कर देगा। और ऑनलाइन के बगल में ये भी दिखाता है कि हाँ भाई कितना आपको पेमेंट करना है, जैसे फाइव हंड्रेड, फाइव हंड्रेड फिफ्टी या फिर सेवन हंड्रेड, सेवन हंड्रेड सेवनटीन के आसपास में सेवन हंड्रेड दिखाएगा, फाइव हंड्रेड नहीं दिखाएगा, सेवन हंड्रेड दिखाएगा। ये दो अलग अलग पेमेंट है, जैसे कि स्कूल, जिससे कि यू जी पी, यू जी के कुछ कोर्सेज में फाइव हंड्रेड फिफ्टी भी है और कुछ कोर्सेज में सेवन हंड्रेड, सेवन हंड्रेड भी है। तो ये डिपेंड नहीं करेगा, पर यह कि वो आपको शो करेगा, बस आपको यहाँ से ऑनलाइन चूज़ करेंगे, जैसे ही ऑनलाइन चूज़ करेंगे आपका जो है पेमेंट का ऑप्शन आ जाएगा। अब इसके बाद आप देख पा रहे हैं यहाँ पे देखिए, यहाँ पे इस तरीके से आपका ई बी एस के नाम से, ई बी एस के नाम से आप सिंपल जीमेल पे जाकर सर्च कर लीजिएगा, ई बी एस के नाम से आपके पास ईमेल आएगा और उसमें साफ मेंशन लिखा देखिए, your payment order for reference number इतना और merchant website has been successfully proceed, यानी आपका जो है वो जो पेमेंट आपने किया था वो सक्सेसफुली फुली प्रोसीड कर गया है। अब इसके बाद यहाँ पे आपको देखिए एक तो नाम दिख जाएगा, यहाँ पे पेमेंट आपने जो करा वो दिख जाएगा और आईडी भी दिखेगा और सक्सेस, ये यहाँ पे स्टेटस में सक्सेस दिखना चाहिए। अगर किसी का इनकम्प्लीट दिखता है ऐसे में ये है कि वो सिंपल जामिया से वो हेल्पलाइन नंबर से कांटेक्ट कर ले, उसके हाथों में बहुत कुछ होता है, ऐसी बात नहीं है, वो चाहे तो तुरंत कर सकता है। मतलब ये कि ये सर्वर का इशू थोड़ा होता है तो वो सर्वर को आराम से वो कर सकता है, अपडेट कर सकता है। सो इस तरीके से अगर किसी भी स्टूडेंट्स को प्रॉब्लम अभी भी है पेमेंट को लेकर तो वो सिंपल कल मॉर्निंग में जो है वो जामिया हेल्पलाइन नंबर से कांटेक्ट कर ले, उसका प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगा यानी सोल्व हो जाएगा। Thank you for watching this video. Jamia Millia Islamia को लेकर अगर आप अपडेटेड रहना चाहते हैं इस यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब कर ले। Thank you.